गुड मोरिंग स्टुडेंट्स आज मैं आपके लेकर आई हूँ आज की दस वर्शू से 100% रिजर्ट के साथ रूरल एडिया में इंग्लिश क्लासे यूटूब चैनल पे सब्सक्राइब करें बेल आइकन को क्लिक करें आज क्लासे यूटूब के स्टुडेंट यूटूब चैनल पर बंदना रावाए गॉल्डन रेज बुक वन इंग्लिश क्लासे यूटू लेस्टू ओन वोईलेंस पैसे बन देयर इस ग्रेट डील ओफ वोईलेंस इन द वर्ड वोईलेंस हिंसा इस अंसार में कई तरह की हिंसा है बहुत मातरा में There is physical violence शारिरिक हिंसा and also inward violence और आंतरिक violence भी फिंसा Physical violence is to kill another Physical violence वो केलाती है जिसमें हम किसी विक्ति को जान से मार दे तो हर्ट अधर पिपल कॉंशेसली लेकिन यदि हम जान भूज कर किसी व्यक्ति को हर्ट करते हैं डेलिबरेटली इंटेंशली इंटेंशली अपनी मन से और विदाउट थोड बिना सोचे तो इस्टे क्रिवल तिंग्स और कुछ भी बोल देते हैं हम जैसे की गाली दे देते हैं अपशब्द बोल देते हैं तो फुल ओफ एंटागोनिज्म एंड हैट जो पूर तरह से घ्रणा और क्रोध से भरे हुएं एंड इंवाडली और आंत्रीक मन से इंसाइड दे स्किन जो हमारी स्किन के अंदर तो डिसलाइक पेपल जिसने हम पसंद नहीं करते हैं जो लोग पसंद नहीं करते हैं टू हैट पेपल लोगों से नफरत करते हैं टू क्रिटिसाइज उनकी आलोचना करते हैं पिपल की इंवाडली वी आर ओल्वेस क्वाल रहें और तो हम अंदर से उनसे मेशा लड़ रहे होते हैं बैटली बैटल होई रितियोती लड़ाई हो रही होती हैं नॉट आउन्ली एदर्स दूसरों से नहीं बट विद ऑफरसेल्स यहां तक ही हम अपने आप से भी दबाव डालते हैं कि वो हमारे जो way of thinking हमारा जो सोचने का तरीका है उसी की तरव वो भी सोचे Answer the following questions from the passage Question 1 What does the author discuss in this passage? Author इस passage में क्या discuss करता है? Question 2 What is physical violence? Physical violence शारिरी किन सा क्या है? Third, what is involved violence? Antrik इंसा क्या है? Question 4 Pick out from the passage the word which means intentionally Paces से वो शब्द खोजी जिसका मतलब होता है Intentionally नियत से किया गया का रहे That answer is deliberate YouTube पर चैनल को subscribe करें Bail आइकन को क्लिक करें YouTube चैनल पर बंदनार रावल Thanks आज के लिए इतना ही Next per end of next session Thanks